हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं गेज मिटाने का एक अच्छु कुपाए हाँ दोस्तों, गेज साज एक एजी परिशान ही है जो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है और हर दूसरा आदमी इसके मारे परिशान है आपको क्या करना है, यह हम आपको बताएंगे, सबसे पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और हमारे जो हेल्ग से जुड़े हुए टिप्स में आपको मिलती रहेंगे और आप हमेशा फिट रहेंगे सबसे पहले आपको क्या करना है हर घर की किचन में आसनी से पाई जाने वाली चीज़ होती है हल्दी हल्दी चीज़े गेस को आसानी से मिटा देती है दूद में जब भी आप पियें दूद ऐसी चीज़े जो आपको फायदा तो करती है पर अगर वो जब case बना देती है तो उसके फाइदे से भी जाधासा हो सकते हैं इसके कारन बहुत से लोग dut को avoid करते हैं पर उससे केल्शियम की कमी हो जाती है तो हम रोगों को क्या करना है हमें dut को avoid नहीं करना है पर gas ना बने इसके लिए क्या करना है इसके लिए हमें सिर्फ एक छोटा सा काम करना है जब भी आप दूद पीएं सुबह और शाम के टाइम दूद में एक बटा चार चमच या थोड़े से दो या चार चमच चुटकी हल्दी मिला लेनी चाहिए हाँ दोस्तों आपको या थे एक छोटी सी चमच ला लेने चाहिए ये देखिया इतना से हल्दी या फिर आप अपनी चुटकी हल्दी आप इसमें मिला लें तो इस तरह कि इतनी सी चोटी चमच से आप हल्दी मिलाएंगे और दूद में घोल कर उसे पी जाएंगे तो आप देखें आपके पेट में बिल्कुल भी गेस नहीं बनेगे केल्शियम भर्दपूर मिलेगा आप हमीचा फिट और फाइन रहेंगे अत्ती गेस कभी आपको बन रही है आपने दूद नहीं पिया है या पिया है पर आपको गेस की प्रोब्लम हो रही है थोड़ा सा पानी केरम कीजिए उसमें हल्दी डालिए थोड़ी सी हल्दी डालिए एक बटा चाय चमज और थोड़ा सा नमक डालिए काला नमक हो तो और भी ज़्यादा बेस्टे हल्दी और नमक का जो पानी है उसे आप पी जाएए आपको गेस में तुरन तारा मिलेगा गेस मिटाने का अच्चो को पाए हर घर में असानी से अप्रवद होता है वो होता है हल्दी तो इस उपाए को कीजिए गेस को दूर भगाईए फिट रही है अपना ध्यान रखिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब पीजिए टेक केर